Howdy physics lovers, how are you all. आज करेंगे question number 9.11 of class 12th ray optics NCERT। So भाई क्वेश्चन नंबर 9.11 जो है वो क्वेश्चन है कंपाउंड माइक्रोस्कोप का, और इसमें कहा गया है a compound microscope consist of an objective lens of focal length 2 centimetre. Compound microscope है जिसके अंदर ऑब्जेक्टिव लेंस है और उस ऑब्जेक्टिव लेंस की फोकल लेंथ है 2 centimetre. Eyepiece of focal length 6.25 centimetre और आईपीस की जो फोकल लेंथ है that is 6.25 centimetre, separated by a distance of 15 centimetre. और इन दोनों को, ऑब्जेक्टिव को और आईपीस को हमने सेपरेट किया by 15 centimetre. How far from the objective should an object be placed in order to obtain the final image at least distance of distinct vision. तो क्वेश्चन के दो पार्ट हैं। पहले पार्ट में आपको LDDV situation के लिए सॉल्व करना है और दूसरे पार्ट में आपको इंफिनिटी के लिए सॉल्व करना है, और दोनों ही केस में you have to calculate the magnifying power of the microscope. So let's start. सबसे पहले हम इस सिचुएशन को डायग्राम के हेल्प से विजुअलाइज करते हैं। तो देखिए ये है हमारी प्रिंसिपल एक्सिस जिसके ऊपर है दो लेंस, एक है आपका ऑब्जेक्टिव लेंस और दूसरा है आईपीस। ओके, यहां पर ऑब्जेक्ट प्लेस्ड है और इससे एक रे ऐसे जाएगी और FO से पास होगी लाइक this. एक रे आपकी ऑप्टिकल सेंटर से पास होगी, जहां पर दोनों मीट करेगी वहां पर इमेज बनेगी A dash B dash. So ये हुआ UO और ये हुआ आपका VO। UO negative होगा, VO positive होगा, क्योंकि जो ऑब्जेक्ट है उसका जो डिस्टेंस आप ले रहे हैं वो in the opposite direction of the incident ray ले रहे हैं, ठीक है ना। इंसिडेंट रे ऐसे मूव कर रही है और आपने ऐसे मेजर किया है। अब यहां से इसकी एक फाइनल इमेज बन जाएगी, मान लेते हैं इस पॉइंट पर फाइनल इमेज बन गई और ये आपका हो गया डिस्टेंस that is VE। और फर्स्ट केस में उन्होंने कहा कि इसको आपको किसके इक्वल लेना है, least distance of distinct vision के इक्वल लेना है, ठीक है। या मैं इसका मॉड्यूलस दिखा देता हूं आपको, मैग्नीट्यूड पॉजिटिव। अब उसके बाद ये डिस्टेंस क्या हो जाएगा, UE। Clear. अब क्वेश्चन में हमें क्या क्या गिवन है, देखिए क्वेश्चन में हमें ये गिवन है, हमें FO given है, हमें FE given है, और हमें फाइंड क्या करना है, हमें फाइंड करना है UO। Object का डिस्टेंस फाइंड करना है फ्रॉम the objective lens. तो कैसे कैलकुलेट करेंगे? अब देखिए इस वाले लेंस में हमें दो पॉइंट्स, दो जो वेरिएबल्स हैं वो गिवन है, एक तो हमें D given है और दूसरा हमें FE given है। इन दोनों वेरिएबल्स की हेल्प से हम सबसे पहले क्या करेंगे, UE calculate कर लेंगे, ठीक है, UE calculate कर लेंगे। और दोनों लेंसेज के बीच की सेपरेशन भी हमें गिवन है, that is L।
फिर उस टोटल सेपरेशन में से हम UE को माइनस कर देंगे तो हमें VO पता चल जाएगा। अब VO पता है, FO भी हमें गिवन है, तो हम UO calculate कर सकते हैं। और अगर UO calculate कर लिया तो मैग्नीफाइंग पावर भी कैलकुलेट कर सकते हैं। So let's solve it. First we use lens formula. सबसे पहले हम यूज करेंगे लेंस फार्मूला, और किसके लिए यूज करेंगे? We use the lens formula for eye piece. तो आई पीस के लिए हम सबसे पहले लेंस फार्मूला का यूज करेंगे, ठीक है। तो देखिए, जब लेंस फार्मूला का आप यहां पर यूज करेंगे, so 1 by V minus 1 by U equal to 1 by F। Eye piece के लिए FE, UE, VE। E मैंने सबस्क्रिप्ट लगा दिया जिससे पता चल जाए कि हम कौन से लेंस की बात करें। We are talking about eye lens और eye piece. Now 1 by VE हमें गिवन है, UE हमें कैलकुलेट करना है। तो देखिए कैसे कर सकते हैं, हम लिख सकते हैं 1 by UE equal to 1 by VE minus 1 by FE, ठीक है। वेरिएबल्स को सेपरेट किया, 1 बाय UE इस साइड गया तो पॉजिटिव, ये इधर आएगा तो negative. Now 1 by UE equal to VE की वैल्यू कितनी है -25 माइनस FE की वैल्यू कितनी है 6.25। Now we solve it, decimal हटा दीजिए, 100 आ गया। Now 25 4 100, 25 into 25 65, 625। अब यहां पर आपका आ गया 1 by UE is equal to minus 1 by 25 और ये है -4 बाई 25, LCM आ गया 25, so it is -1 -4। So 1 by UE is equal to -5 by 25। It means जो UE की value I that is -5 centimetre. UE is equal to -5 centimetre. इसका मतलब जो ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस है ये आ गया -5 सेंटीमीटर। ओके, अब अगर ये आपको 5 सेंटीमीटर पता है, ये आपका 15 सेंटीमीटर है, तो अगर 15 सेंटीमीटर में से 5 सेंटीमीटर को माइनस कर देंगे तो रिमेनिंग डिस्टेंस कितना बचेगा, 10 सेंटीमीटर। सो हम यहां लिख सकते हैं L किसके इक्वल है, L is equal to VO plus UE। Now VO हमें फाइंड करना चाहते हैं तो L minus UE, L है 15 सेंटीमीटर और UE हमने फाइंड किया 5 सेंटीमीटर, सो 15 माइनस 5 कितना हो गया, 10 सेंटीमीटर। इमेज का जो डिस्टेंस है, ऑब्जेक्टिव लेंस का इमेज का जो डिस्टेंस है वो है 10 सेंटीमीटर, ठीक है। अब VO हमें पता चल गया, अब इस VO की हेल्प से हम UO easily calculate कर सकते हैं। तो कैसे कैलकुलेट करेंगे वो देखिए, we again use lens formula, लेकिन इस बार हम लेंस फार्मूला यूज करेंगे किसके लिए, ऑब्जेक्टिव के लिए।
1 by VO minus 1 by UO equal to 1 by FO. O means subscript जो कि क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, objective lens. Now 1 by VO, VO की वैल्यू हमने अभी फाइंड की 10 centimetre, minus 1 by UO, UO हमें कैलकुलेट करना है, equal to 1 by FO, FO कितना है, that is 2 centimetre. So minus 1 by UO is equal to 1 by 2 minus 1 by 10. Now 1 by UO is equal to LCM is 20, 10 minus 1 into 2, 2. Minus 1 by UO equal to 10 minus 2 is 8 by 20. So 4 2 is 8, 4 5 is 20. So UO is equal to minus 5 by 2, that is your 2.5. So it means UO is equal to minus 2.5 centimeter. So this is the distance of object from the objective lens. तो object जो है वो कितने distance पर है? It is minus 2.5 centimeter from the optical center of the objective lens. अब इसके बाद हमें नेक्स्ट पार्ट में मैग्नीफाइंग पावर सॉल्व करनी है। सो मैग्नीफाइंग पावर का फॉर्मूला क्या है देखिए। Now M is equal to magnifying power is equal to minus VO by UO 1 plus D by FE. This is the formula of magnifying power. Now what is the value of VO? VO is 10 centimeter और UO की वैल्यू आपने लेनी है 2.5 सेंटीमीटर। आप यहां पर जो है साइन कन्वेंशन नहीं लगाएंगे, जो आएगा वही पुट कर दीजिए, minus minus plus and 1 plus D by FE। D कितना है 25 और FE कितना है, FE आपका 6.25। Now M is equal to, it is 4, point हटा दीजिए, 2 0, 25 से 100, 25, 25 इंटू 4, 100 हो गया, 4 plus 1 5। So magnifying power is equal to 20। So it means आपका जो ऑब्जेक्ट है वो 20 टाइम्स मैग्नीफाई हो जाएगा अगर आप इस तरह के लेंस का यूज करते हैं। Clear? So I hope you understood the solution of the first part. Now similarly we can solve this for the second part when the image is formed at infinity. जब इमेज इन्फिनिटी पे फॉर्म होगी तो उसका सॉल्यूशन इसी तरीके से हम फाइंड कर सकते हैं। तो चलिए करते हैं सॉल्व।
Now in second part, when image is formed at infinity. So देखिए, जब इमेज इंफिनिटी पे फॉर्म होगी तो यहां पर थोड़ा सा चेंज आ जाएगा, डी की जगह पे इंफिनिटी हो जाएगा और जो रेज हैं वो आपकी पैरेलल जाएंगी, ठीक है। और यहां पे आप जानते ही है ऐसा कब होता है, जब ये इसके फोकस पे होगा, जब आपका ये वाला इमेज आईपीस के फोकस पे होगा तो आपकी जो आईपीस से फाइनल इमेज बनेगी वो इंफिनिटी पे बनेगी। So again we use the same formula for eyepiece. Use lens formula, use lens formula for eyepiece. So देखिए आईपीस के लिए दोबारा से फॉर्मूला यूज करेंगे, 1 by VO minus 1 by UE equal to 1 by FE, 1 by VE minus 1 by UE equal to 1 by FE. Now अब हमें फाइंड क्या करना है, इसमें 1 बाई UE find करना है, ठीक है। 1 by FE minus 1 by VE, so minus 1 by UE equal to 1 by FE, FE is 6.25 minus 1 by VE, 1 by infinity, because image जो है वो कहां फॉर्म हो रही है, इंफिनिटी पे। It means UE की वैल्यू आ गई minus 6.25 centimetre. This is the value of UE. अब UE हमने फाइंड कर लिया, अब UE की हेल्प से हम क्या फाइंड करेंगे, VO। तो VO के लिए हम यूज करेंगे यहां पर कॉन्सेप्ट। देखिए, as length of the compound microscope is equal to VO plus UE. Now VO is equal to L minus UE. Now L is 15 centimeter और UE हमने फाइंड किया 6.25 centimeter. So it is 15 में से अगर 6 माइनस करेंगे 9 और उसमें से 0.25 करेंगे तो 8.75. So it is 8.75 centimeter. This is the value of VO, 8.75 centimeter. Okay, अब VO की हेल्प से हम क्या निकाल सकते हैं, UO। तो दोबारा से यूज करते हैं लेंस फॉर्मूला, लेकिन इस बार यूज करेंगे किसके लिए, ऑब्जेक्टिव के लिए। सो देखिए 1 by VO minus 1 by UO equal to 1 by FO. O means objective lens. So 1 by UO is equal to 1 by FO minus 1 by VO. Okay, now minus 1 by UO equal to 1 by FO. FO कितना है, 2 centimetre, so put here 2 minus 1 by VO. VO कितना है, VO है आपका 8.75.
8.75. Now decimal हटाइए, 100 आ गया, 5 से कैंसिल कर दीजिए, 5 1 5, ये हो गया 37, 5 7 35, 5 5 25, so it is 20. Now 5 3 15, 5 5 25, 5 4 20. So it is minus 1 by UO is equal to minus 1 by UO equal to 1 by 2 minus 4 by 35. Now minus 1 by UO equal to 35 into 2, it is 35 minus 8. Is it? Now minus 1 by UO is equal to 35 में से 8 माइनस करेंगे, कितना आएगा? 27. 35 into 2. Okay. Now देखिए 3 से कैंसिल हो रहा है, नहीं होगा cancel. So UO is equal to 70 by 27 minus. Now divide करके देख लेते हैं, 70 by 27, so it is 27 to the 54, 10 minus 4 6, 1.0. Okay, 7 7 the 49, 6, it will go on 5, 5 7 the 35, 135. So 10 minus 5 is 5, 5 minus 3 is 2, 25. Okay, so it is 0. अब दोबारा से इसको सॉल्व कर लीजिए, 9 पे भी जा रहे हैं, 9 7 63. ओके बेटा, सो UO is equal to आ गया आपका minus 2.59 centimetre. This is the value of object distance, that is minus 2.59 centimeter. Now we can calculate the magnifying power. Same formula we again use, M is equal to VO by UO and D by FE. जब इंफिनिटी पे इमेज बनती है तो उसके लिए फार्मूला है, थ्योरी में आप देख सकते हैं माइनस VO, VO की वैल्यू हमने फाइंड की थी 8.75 एंड UO हमने कैलकुलेट किया 2.59, multiply by minus minus plus, D is your 25 and FE is your 6.25। Clear? अब देखिए इसको हम क्या करेंगे, डेसिमल हटाएंगे, 0 0, सो 25 1 0 100 हो गया, 25 25 से गया 4, ये आ गया 4।